सबसे पहला प्रसन है हमारे पास निमिलिखित कफ़नों पर विचार कीजिए अलफांथो को भारत में पुर्तगाली सक्ति का वास्तविक संस्तापक कहा जाता है और दूसरा कफ़न है फ्रांसिसको डी अलमीडा की नीती को सांत जल की नीती कहा जाता है तो दोनों ही कथन हमारे सही है, अलफांसो को ही पुरुतिगाली सक्ति का वास्तविक संस्तापक कहा जाता है, और फ्रांसिस्को डी अलमीडा की जो नीती है, उसे सांत जल की नीती भी कहा जाता है, तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा, ऑप्शन नमबर C, A और एक और दो दोनो अगला प्रसंद देखिए, भारत में फ्रांसिस्यों की पहली कोठी निमलिखित में से कहा इस्तापित की गई, तो फ्रांसिस्यों की पहली कोठी बतानी है, इन में से कहा इस्तापित की गई, तो ये की गई थी सूरत में, थोड़ा सा हम फास्ट चलेंगे, क्योंकि क्वेस नमबर B सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसंद देखे भैरवाल की संदी के संदर में निमलिखित कथनों पर विचार कीजिए तो कथन देख सकते हैं यहाँ पर पहला कथन है जिंदन को 48,000 रुपय वार्सिक पेंसन दी गई और लाहोर में एक इस्थाई अंग्रेजी फोज रखने को स्विक्रिती परदान की गई तो दोनों कथनों में से कूट की सायता से चुनना है सही उत्तर और सही उत्तर हमारा है option number C एक और दो दोनों ही कथन सही है भैरवाल की संदी के संदर में अगला प्रसंद देखे पुरंदर की संदी निमलिखित में से किस वर्स हुई पुरंदर की संदी बतानी है इस वर्स हुई थी सही उत्तर आपका है 1665 में हुई थी पुरंदर की संदी अगला प्रसंद देखे सूति वस्तर की पहली मिल यानि सूति वस्तर का पहला कार खाना कहां इस्तापित हुआ था तो यह आसान सा प्रसंद हो गया कलकत्ता में जाएगा अगला प्रसंदी के बिटीज सरकार द्वारा इस्तापित पर्थम समाचार एजेंसी निमलिखित में से कौन है तो बिटीज सरकार द्वारा जो इस्तापित है पर्थम समाचार एजेंसी उसका नाम बताना है सही उत्तर आपका हो जाएगा option number A writer अगला देखिए दि उत्तुबदीन एबक के समय राजधानी थी लाहॉर में option number B सही उत्तर हो जाएगा सल्तनतकाल में 40 दल ये काफी important है 40 दल की इस्तापना निमलिखित में से किस सासक ने किया था तो सही उत्तर इसका बलबन है आरिज विभाग की स्तापना और आरिज विभाग जो होता है ये एक तरह से सैन्य परमुख एक तरह से होते हैं इसमें तो सैना से सम्मंदी थी भी भाग था आगला प्रसंद देखिए पुरा पासान काल के संदर में निमन कथुनों पर विचार कीजिए पहला कथन है यहाँ पर पुरा पासान कालीन मानव को किरिसी का ज्यान था और दूस पहला वाला गलत हो गया तो यानि सही उत्तर हो गया आपका किवल कथन दो सही है अगला प्रसंद देखिए तामर पासान संस्कृति के महत्तों के संदर में कौन सा कथन सत्य है इस काल में किर्शक समदाय का गठनवा यह भी सही है भारत्य ग्रामीन समाज की सुरुआत तो यह तो सभी को पता है मोहंज उद्रों से प्राप्त हुआ था अगला प्रसंद देखिए वैदिक सहाइत्य रिगवेद में कितने मंडल हैं यह भी आसान सा प्रसंद है सही उत्तर है अप्शन नमर ए 10 मंडल उत्तर वैदिक काल के महाजनपदों का उलेख किस बौद गर पर्थम जो सिलालेख है उसमें वर्णन किया गया है कि जीव हत्या निसेदो यानि परसों की हत्या नहीं होनी चाहिए अगला प्रसंद देखिए असो के किस सिलालेख में जीव हत्या निसेद के बारे में उलेख किया गया है तो यह हमने देख लिया पर्थम सिलालेख है ग तरंगीत रतनाकर सारंगदेव मान कौतुहल मान सिंह राग विभूद सोमनात और राग तरंगणी और अरंग जेव यानि इसका जो सही उत्तर है उप्शन नमर डी है राग तरंगणी औरंग जेव से संबंदित नहीं है अगला देखिए दूसरा फिर से सुमेलित करना है यह अगला प्रसन देखिए कालिंजर पर आक्रमन हुमायू ने किस वर्स किया था तो कालिंजर पर हुमायू ने आक्रमन किया था आपका 1531 में ऑप्शन नमर ए सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रसन देखिए अकबर ने फतेपुर सीकरी की स्तापना यह इंपोर्टेंट है फ अगला प्रसिंदी कि निमलीखित में से किस मुगल कालीन व्यक्ति को सहाबुलन्द इकबाल की उपाधी दी गई थी दाराशिकोग और इसका सही उत्तर हो जाएगा नस्क पढ़नाली का आरंब निमली खित में से किस ने किया था तो नस्क पढ़नाली का आरंब किया था सिहाबुदीन एहमाद ने option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा सूर्य का सबसे नजदी की गर है तो जोग्रफी से related MCQ अब आगे सूर्य का सबसे नजदी की गर है निमली खित में से कौन शा है तो आसान सा प्रशन है बुद्ध जो है सूर्य का सबसे नजदी की गर है हो गया सौर मंडल का सबसे बड़ा गर है सबसे बड़ा गर है आपका ब्रस्पति हो गया option number B करकरेखा निमलिखित में से किन देशों से होकर नहीं गुजरती है तो यहाँ पर देखे ताइवान हो गया, चीन हो गया, म्यामार हो गया, इंडिया हो गया, बांगलादेश हो गया इन सबसे जो है करकरे खाओ कर गुजरती है चिली से नहीं गुजरती है उप्सिन में डीस का सही उत्तर हो जाएगा ग्रे नाइट का निर्माण निमलिखित में से किस चटान की नमी परत से होता है ग्रे नाइट का निर्माण होता है आपका आगने चट्टान की नमी परत से option number A से ही उत्तर हो जाएगा निमलिखित में से परसुप्त ज्वाला मुखी का कौन सा उधारन है तो इन में से परसुप्त ज्वाला मुखी का उधारन है फ्यूजियामा और कहा है तो ये जापान में है तो ये भी आपको ध्यान रखना है अगला प्रसंद देखिए धुवारों की घाटी निमलिखित में से कहा इस्तित है धुवारों की घाटी इस्तित है आपका अलास्का में option number A इसका correct answer हो जाएगा अगला देखिए निमलिखित में से कौन सा परवत अवसिस्ट परवत नहीं है तो इन में से देखिए राजमहल हो गया अरावली हो गया सत्पुड़ा हो गया ये सब क्या है अवसिस्ट परवत है और अगर बात की जाए वाजजेस परवत जो है ये अब सिस्ट नहीं है बल्कि ये block mountain है तो ये आपको धियान रखना है अगला प्रसन रिखे, Lois Maydahan का निर्मान निमलिखित में से किन के माध्यम से होता है तो Lois Maydahan का निर्मान होता है, हवा द्वारा उडा कर लाई गई, मिट्टी वा बालु के कनों से option number A, इसका सही उत्तर हो जाएगा निमलिखित में से कौन सी उसन कटिबंदिया घास भूमी है उसन कटिबंदिया घास भूमी इनमें से बताना है सही उत्तर आपका है compose जो कि ब्राजील में है option number A सही उत्तर हो जाएगा अफरिका को एसिया से पिर्थक करता है तो कौन सी जलसंदी है जो अफरिका को एसिया से पिर्थक करती है सही उत्तर है आपका बाबा अलमंदेव जलसंदी और जिब्राल्टर जलसंदी जो है योरोप से पिर्थक करती है अगला प्रसंद देखिए भारत का सबसे दक्षणी बिंदु है तो भारत का सबसे दक्षणी बिंदू इंद्रा पॉइंट हो गया, उप्सन नमर B से उत्तर हो जाएगा, सिपकिला दर्रा किस भारतिया सहर को तिबबत से जोड़ता है, तो सिपकिला जो दर्रा है आपका HP में, ये कौन से भारतिया सहर को, तो सिमला को जोड़ता है, किस से तिबबत से, तो इन में से आप देख सकते हैं, वैसे भी सिमला का एकी सहर, HP का एकी सहर उसमें है, सिरिन अगर आपका JNK में हो गया, ले हो गया और अपका उत्रा खंड में हो गया, महाबारत सिरेनी हिमाले के किस भाग में, तो ये लगू हिमाले में इस्तित है, उप्सन नदी बतानी है, तापती की सायक नदी इन में से पूर्णा नदी है, अगला प्रसंद देखिए, चूलिया जल्परपात किस नदी पर इस्तित है, चंबल नदी पर चासे चूलिया और चासे चंबल ऐसे घर के पियाद रख सकते हैं, निमलिकेत युगमों में से कौन सा 1958, सही उत्तर इसका है, अकिल भात्या हस्तकला बोड़ किस था अपना 1958 में नहीं, बलकि 1952 में हुई थी, 1952 में हुई थी, तो सही उत्तर ऑप्सन नमर डी है, यह सुमेलित नहीं है, बाकी सब सही है, कुटी रुद्योग बोड़ 1948 में हुआ था, सिल्क बोड़ नदी पोड निमेलिकलों पर विचार किजиे भारत के उत्तरी मैदान में वरसा सीत रितु में पस्चिमी विङशोप के कारण होती है बिल्कुल सही बात है और भारत के कोरो मंडल तट जो कि तमिल नाडू का तट है नीचे उत्तर पूरवी मांसून के कारण वरसा होती है तो दोनों ही कतन सही है। लोड़ता हुआ जो मानसून है उतरी पूर्बी मानसून उसके द्वारा कोरो मंडल तेट पर वर्सा होती है और भारत का जो उतरी मैदान है यानि हमारा वाला जो एरिया है उसमें सीत रितु में जो वर्सा होती है वो पस्चिमी विक्षोप के हमारा सही उत्तर हो जाएका एक और दो दोनों सही है और उप्षन नमबर C अगला दीखिए एल नीनो के परभाव के संदर में नमिलिखित कथोंनों पर विचार कीजिए तो एल नीनो जो परभाव है इसके संदर में बताना है परिसंचरण में विक्रिती उत्पन होती है समुद्री जल में वास्पन में अनियमित्ता देखी जाती है तो भूमदे रिखे वाय मंडलिया जो परिसंचरण होता उसमें विक्रिती उत्पन होती है और समुद्री जल में वास्पन में भी अनियमित्ता देखने को मिलती है इसे वज़े से मौनसून भी आते हैं और मौनसून एक तरह से जलवायू काफी परभावित होती है अलनीनों से तो सही उत्तर इस प्रसन का है option number C एक और दो दोनों कथन इसमें सही है option number C आपका सही उत्तर हो जाएगा जलूड मिट्टी की क्या विसेस्ता होती है या नदियों द्वारे लाई गई मिट्टी है इसमें पोटास की बहुलता होती है सबसे ज़ादा उपज़ाओ होती है option number D का सही उत्तर है लेटराइट मिट्टी में किस पदार्थ की अधिकता पाई जाती है लेटराइट मिट्टी में अधिकता पाई जाती है law oxide और nitrogen की option number B सही उत्तर हो जाएगा अगला दिखिए निमली खित युगमों में से सही युगम की पहचान कीजिए sericulture मदमक्की पालन अगला दिखिए खनीज अन्वेशन निगम का मुख्याले निमली खित में से कहाँ पर रिष्तित है अगला दिखिए अखिल भारतिया संग की इस्तापना निमली खित में से किस अधिनियम के द्वारा किया गया था अखिल भारतिया संग के इस्तापना 1935 सिजबी का जो भारत सासन अधिनियम है इसके द्वारा की गई थी संबिधान सबा की संचालन समीती के अध्यक्ष निमली खित में से कौन थे संबिधान के प्रारूक पर कुल कितने दिन बहस हुई थी तो कुल 114 दिन तक संवीधान के प्रारूप पर भहस हुई थी संवीधान सबादवारा रास्टिय ध्वज को किस वर्स अपनाया गया था तो 22 जुलाई 1947 को रास्टिय ध्वज को अपनाया गया था अगला प्रस्तावना की भासा निमलिखित में से किस देश से ली गई है तो प्रस्तावना की भासा हमने ली है आस्ट्रेलिया के संविधान से option number 20 का गरेक्टर अंसर हो जाएगा अगला देखिए भारत्य संविधान में सासन ब्यवस्ता के बिभिन पदा अधिकारियों के वेता निवम भत्तों आधिका उलेक निमलिखित में से किस अनुसूची में किया गया है तो पहली अनुसूची है अपका भारत एक राजियों का संग होगा दूसरी अनुसूची है उच्छ अधिकारियों के बेतनेवं बत्ते सही उत्तर हो जाएगा option number B अगला देखिए विधी के समक्ष समता का अधिकार निमलिकित में से किस अनुछेद के अंतरगत ब्यक्ति को प्राप्त है तो विधी के समक्ष समता का अधिकार है अनुछेद number 14 option number A अगला देखिए सम्भिधान के किस अनुछेद के अंतरगत निवारक निरोद प्राप्धान का उलेख किया गया है तो यह निवारक निरोद प्राप्धान जो है यह आपके अनुछेद 22 में है option number A सम्भिधान के किस अनुछेद में बढ़नित है तो यह आसान सा question होगे आपका क्योंकि आर्टिकल 51 पता है आपका इसमें क्या है विदेश निती है भारत की विदेश निती से सम्भिधान करेगा अनुछेद 22 को आप ऐसे भी eliminate कर सकते हैं यह मौली का दिखा रहा है और 51 तो हम बोल चुके हैं इसमें के अविदेश निती है अगा दिखिए भारतिया कारेपालिका की सकती निमलिकित में से किसमें नहीत है तो कारेपालिका की सकती रास्टपती में नहीत है अपसा नंबर तक रहता है तो अध्यदेश जैसे अध्यदेश लाया जाता है तो उसका परभाव जो है संसा सत्र जब सुरू हो जाता है तो उसके छे सप्ता तक रहता है और बीस अउत्तर हो जाएगा राज्य सभा में सदस्यों की संख्या अधिक्तम कितनी हो सकती है अधिक्तम 250 हो सकती है option number A सही उत्तर हो जाएगा राज्यों के महादिवक्ता की नियुक्ती निमलिखित में से कौन करता है महादिवक्ता की नियुक्ती बताना है सही बात है और महालेखा परिक्षक सार्बजनिक धन का सरक्षक होता है यह भी सही है यानि एक और दो दोनों कथन सही हो जाएंगे option number C अगला देखिए भारत में नई राज्यों के निर्मान के लिए संविधान संसोधन किस वेधी द्वारा संसोधन के आजा सकता है यानि किस तरह से तो साधारन वेधी द्वारा होता है यह option number A इसका correct answer हो जाएगा अगला प्रसन है भारत के परतेक राज्यों में उच्छ न्या अधिकरण का गठन निमलिकित में से किस वर्स किया गया था तो केंदिय परसासनिक अधिकरण का गठन हो था 1985 में option number 20 से उत्तर हो जाएगा राज्यपाल पद को भारतिय संविधान में निमलिकित में से कौन से विसे साधिकार प्राप्त हैं वो आपने पद की सक्तियों के पर्योग के लिए नियायले के परति उत्तरदाई नहीं है बिल्कुल सही बात है पदावदी में नियायले द्वारा अपरादिक कारवाई नहीं की जा सकती जब तक राजयपाल पद पर बने हुए है तब तक अपरादिक कारवाई उन पर नहीं हो सकती है गिरफतारी का से अधिक नहीं होनी चाहिए 20 परतिसत नहीं बलकि 15 परतिसत से अधिक नहीं होनी चाहिए तो दूसरा कथन गलत हो गया मंत्र पर सामोही कुरूप से लोगसभा के परति उत्तरदाई है यह भी सही है यानि सही हो जाएगा मारा पहला और तीसरा तो यानि किवल एक और तीन सह प्रसन काल का समय निमलिखित में से क्या निर्धारित किया गया है संसत का पहला घंटा प्रसन नमर E सहित रह जाएगा युगम सही सुमिलित नहीं है पर्थम संसोधन अधिनियम संपति अधिगरन, चौथा संसोधन अधिनियम किसी व्यापार को और आस्ट्यकृत बनाने का राज्य को अधिकार, दस्वा संसोधन अधिनियम दादा नागर हवेली को भारत में जोड़ना, और तेर्वा संसोधन अधिनियम केरल को राज्य का द तो नागालेंड को भी से इस राजय का दर्जा दिया गया तेरवा संविधान संसूधन के द्वारा तो अप्सन अबर डी इस का करेक्ट आंसर हो जाएगा जोकि सुमेलित नहीं है आपको ध्यान होगा 1967 में सिंदिभासा को जोड़ा गया था आठ्वी अनुसूची में तो 67 में 21 संविधान निक संसूधन भारत के पर्थम मुख्या नियाए थी इस निमलिखित में से कौन थे तो सबसे आसान प्रस्न हीरालाल जे कानिया थे अप्सन मर एई पर्यावरन इवं बन मंतराले का सिर्जन निमलिखित में से किस वर्स किया गया था पर्यावरन और बन मंतराले का सिर्जन बताना है ये किया गया था आपका 1985 में 1985 में अगला प्रसंदी के मानो भूगोल के जन्मदाता की संग्या निमलिखित में से किस से परदान की गई है तो मानो भूगोल के जन्मदाता कहा जाता है रेड जेल को फ्रेडरिक रेड जेल option number A सही उत्तर हो जागा विश्वक की सरवादिक अवसाद परिवहन निमलिखित में से कौन सी नदी करती है अब इन में से बताना है अगर इसमें नाइल होती तो नाइल सबसे ज़ादा अवसाद परिवहन करती है नील नदी और इन में से यलो नदी option number A सही उत्तर हो जागा भोपाल गैस तरह सदी निमलिखित में से किस गैस रिसाव के कारण हुई थी तो भोपाल गैस तरह सदी ये बार-बार पुछा जाता है प्रस्न मिथाईल आइसो साइनाइट भारत में गैर प्रमपरागत उर्जा सुरोत विभाग की स्तापना कब की गई थी तो गैर प्रमपरागत उर्जा सुरोत विभाग की स्तापना हुई थी 1982 में उप्सन नमर 20 सही उत्तर हो जाएगा निमलिखित में से किस सम्मेलन में एजेंडा 21 को अपनाया गया था तो ये अपनाया गया था प्रतिवी सम्मेलन में 1992 में जो कि कहा हुआ था अगला देखिए गहन पारिष्थिती की सब्द का पर्योग निमलिखित में से किस नहीं किया था अर्नीज नेश ने उप्सन नमर 20 का सही उत्तर हो जाएगा अर्नीज नेश करके ऐसे कहीं पे लिखावा आपको नाम मिलेगा अगला देखिए प्रकास अंसलेशन की किरिया में उर्जा का रूप अंतरन किस रूप में होता है तो प्रकास अंसलेशन में उर्जा का रूप अंतरन होता है रासाइनिक उर्जा में ये चक्र दिये गये हैं, ऑक्सिजन चक्र, फॉस्पोरस कार्बन और जलिये चक्र, तो जो आलमों की फटने से फॉस्पोरस चक्र सरवादिक प्रभावित होगा, तो फॉस्पोरस फसलों के लिए important है, तो फसलों को काफी जादा नुकसान यहाँ पर देखने को मिलेगा, इस खनिश का उप्योग किया जाता है, तो अगर मिर्दा चारिया है, तो उसको ठीक करने के लिए हम यूज करते हैं, पाइराइट का, पाइराइट का, एफिएस टू, इसका सूतर होता है, ये भी आप दियान रख सकते हैं, अगला दिखिए, किस भुकंपिया लेहर द्व तो माहसागरों में लबनता का मुख्य कारण क्या होगा, नमक होगा, सोडियम क्लूराइड, ऑप्सन नमबर B सही उत्तर हो जाएगा, दरियाई गधा पाया जाता है, तो दरियाई घोड़ा अपने सुना होगा, लेकिन दरियाई गधा भी पाया जाता है, और ये अफरिका का सेंटर इस्तित है, आपका एहमदाबाद में, ऑप्सन नमबर B सही उत्तर हो जाएगा, जो लोजिकल सर्वे ओफ इंडिया की स्तापना की गई थी, तो ये 1916 में 1916 में की गई थी, जो लोजिकल सर्वे ओफ इंडिया, लंबाई का SI मातरक, लंबाई का SI मातरक मीटर हो ग तो यह भी सही है और यह भी सही है, option number C आपका यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, एक और दो दो नो कथन सही है, आकास का नीला रंग परकास की निमलिकित में से किस परी घटना के कारण दिखाई देता है, तो आकास का नीला रंग परकास के परकेणन के कारण दिखाई देता ह बी सही उत्तर हो जाएगा प्राथमिक सेल के संदर में निमलिकित कथनों पर विचार कीजिए प्राथमिक सेल का मतलब जो सेल हम जैसे घड़ियों में यूज करते हैं तो इस सेल का केवल एक बार पर योग हो सकता है सही बात है और बोल्टेसल प्रात्मिक सेल का उढ़ारन है बोल्टेसल इसी सेल को कहते हैं तो option number C इसका भी सही उत्तर हो जाएगा धारा और विभुआंतर के बीच संबंद की खोज सरपर्थम किस ने की थी तो धारा और विभुहंतर के बीच संबंद की खोज किस ने की थी तो सही उत्तर आपका हो जाएगा यहाँ पर आपसा नमर ए जोर साइमन ओम ने ओम का नियम आपने पड़ाओगा विद्यूत आवेस की खोज बताना है इनमें से किस ने की थी बेंजमिन फ्रेंकलिन ने की थी ओपसा नमर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा अगला देखिए किसी विद्यूत चालक में उत्पन परतिरोग रोध किस बात पर किस पर निर्भर करता है वो किस पर निर्भर करता है सही उतर आपका हो जाएगा बिचालक पदार की परकरती पर भी ताप पर भी और लंबाई पर भी उपरिउक्त सभी इसका सही उतर हो जाएगा चुम्ब के छेतर का S.I. मात रख होता है टेशला उपसन अमर A सही उतर हो जाएगा अगला देखिए सल्फियूरिक अमल का उप्योग किया जाता है पेट्रोलियम सोधन में सही है विस्पोटक बनाने में भी किया जाता है और औस अधियां बनाने में भी किया जाता है option number D's का correct answer है मिट्टी में अमलियता दूर करने के लिए निमलिखित में से किस का उप्योग किया जाता है तो मिट्टी में अमलियता दूर करने के लिए बताना है इन में से किस का उप्योग किया जाता है सही उत्तर है आपका calcium hydroxide option number C सही उत्तर हो जाएगा मदमक्षी के डंक से जलन किस कारण उत्पन होती है बना होता है वास्तविक बिलियन जैसे अगर नमक और पानी को आप घूल देंगे तो वो क्या हो गया एक तरह से वास्तविक विलियन है इसमें कण आनुक आकार वाले होते हैं तो आनुक आकार वाले कण होते हैं ये भी सही है यानि दोनों ही कथन सही है एक और दो दोनों कथन सही है कोश्च का सिधांद का परतिपादन किया था स्लाइडेन भी दिया है, स्वान भी दिया है अलग-अलग दिया है दोनों ने ही किया था आप्स नंबर C सही उत्तर हो जाएगा कोश्च का जिली किन पदार्थों से मिलकर बनी होती है तो carbohydrate और protein से मिलकर बनी होती है उसका जिली A और C सही उत्तर हो जाएगा अगला देखें विसाणों की खोज निमलिखित में से किस वैग्यानिक ने की थी तो विसाणों की खोज की थी इवानोविस्की ने option number B सही उत्तर हो जाएगा जाँग की हडई, option number A सही उत्तर हो जाएगा सबसे बड़ी अंतहसरावी गरंथी ए तो thyroid gland जो है आपकी सबसे बड़ी अंतहसरावी गरंथी होती है option number A आपका सही उत्तर हो जाएगा अगला देखें रुदीर परिसंचरण तंत्र के परमक्वकार्य है तो रुदी यहाँ पोशक्पदार्तों को सरीर के विभermKY भागों तक परवेहन करता है सही है बलड के थुरू और यहाँ हार्मोन हार्मोन भी क्या करते हैं नतसरावी ग्रंथी से लक्षित अंग ठक यानि जिस अंग थक पहुचाना है उस अंग थक पहुचाता है ये भी अरुदील के द्वारा ही होता है कार्य तो दोनों ही कथन सही है यानि option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा एक और दो दोनों सही एड्स रोग निमलिकित में से किन कारणों से हो सकता है संक्रमित रखता धान यानि संक्रमित अगर बलड चड़ा है दूसरे वक्ति को तो भी हो सकता है असुरक्षित अगर यहन समंद मना रहे है तो भी एड्स हो सकता है और संक्रमित सुईयों का अगर साजा इस्तेमाल दूसरे वक्ति को भी उसी सुईय का यूज़ कर रहे हैं तो भी हो सकता है यानि option number D ये सारे के सारे कारण है जिन से AIDS रूग पैल सकता है अगर देखी किसी पादप की जड़ो में औकजिन अमल अधिक होने पर पादप पर इसका क्या परभाव पढ़ता है तो अगर औकजिन अमल की अधिकता हो जाती है तो पादप की वृद्धी में कमी हो जाती है option number B सही उत्थर हो जागा अगर देखे आंत ज्वर निमल कित में से किस अंग को परभावित करता है यह करता है आपको आंत को भी और पिलीहा को भी और भी दोनों सही उत्थर है अगर देखे सुखंडी रोग यह थोड़ा सा कन्फ्यूज करने के लिए दे दिया है कुल मिलाकर सूखा रोग है किस विटामिन की कमी से होता है तो एक तरह से विकेट्स जो होता है विटामिन D की कमी से option number C सही उत्थर हो जाएगा गल्सवा रोग का परमुक कारक है यह मंपस वाइरस होता है तो विली सी नामक जो दवाई हैं ये तपेदिक के लिए हो थी ओप्सन नमर रही सही उत्तर हो जागा अधिक है यहां पर करेंट के कुछ MCQ मिलेंगे आपको रास्ट्य युवा संसद महोटसब का चौथा संसकरण कहां आयुजित किया गया तो यह किया गया था आपका नई दिल्ली में उप्सन नमर डी से उत्तर हो जाएगा इसका पांचवा आसियान भारत व्यापार सिखर संभीलन 2023 का आयुजित निमलिकित में से कहां किया गया है यह किया गया है कुवा आलंपूर और कुवा आलंपूर जो है आपका यह आपकी है मलीसिया की राजधानी तो मलीसिया की राजधानी में यानि अगर देश पूछा जाये तो मलीसिया अंसर करना है कुवा आलंपूर आजाये तो कुवा आलंपूर और यह भी पूछा जा सकता क्योंकि कुवालमपूर चर्चा में है तो ये भी पूछ सकते हैं आपको मलेशिया की राजधानी का नाम क्या है तो सही उत्तर हो जाएगा उप्शन नंबर A इसका विश्व के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का उद्गाटन भारत में किस इस्तान पर किया गया तो हुबली में विश्व का सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का उद्गाटन किया गया है उप्शन नमर B से उत्तर हो जाएगा इसका निमलिकित कत्वनों पर विचार कीजिए परध 27-28 तक इस टेक्स्टाइल पार्क को जो लक्षा है इसको पूरा किया जाएगा तो 27-28 है यानि दूसरा वाला कथन आपका गलत है तो केवल आपका एक सही है अगरा देखिए भारत की पहली ब्यावहार परियोगसाला ये काफी इंपोर्टेंट इनेसिव हैं कि ब्यावहार से समंदित परियोगसाला का इस्तापित की जाएगी आपके जैपूर में आपसन नमर 20 से उत्रहस का देश का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलिस्कोप अब उत्राखंड करेंट अफेर्स अगर आप फॉलो करते आए हैं तो हमने हर महीने के करेंट अफेर्स वहापर डिसक अब हम लगाते हैं प्रेक्टिस का वह उत्राखंड प्लस इंटरनेशनल नेशनल सारे मिला के पचास को जन्हार मंथ हम डिसकर्स करते हैं तो लिक्विड मेर टेलिस्कोप जो फॉलो करते हैं आसानी से इसका उतर दे सकते हैं नहीं निताल में ऑप्शन अमर रही सही उत्त प्यार भी याद रखना चाहिए और पहला जो भी होता है वो जुरूर याद रखें वो पूछा जाता है पेपर में तो कार्बन डाउकसाइड को समुद्र के नीचे बंडारित करने वाला पहला देश है आपका डेनमार्क ये काफी इंपोर्टेंट है और डेनमार्क इसलिए जो है जो रैंकिंग होती है उसे पर दूसर वगेरा उसमें पहले नमबर पे रहता है तो अक्सर बहुत अच्छा दिवस किस महान विभूती की जैनती के अफसर पर मनाया गया तो ये महादेव लाल स्रॉफ है अप्शन नमर 20 सही उत्तर है इसका निसार उपगर है निसार निसार का मतलब है नासा और इश्रू तो दो एजेंसियों का सही उत्तर हो जाएगा आपका अगला देखिए लाल स तिरवाला दुरूलब गिद जो है ये बिलुप्त होती भी पर जाती है एक अभी हाली में दुद्वा रास्क्या उध्यान में इसकी खोज की गई है टाइम पत्री का 2023 में विश्व की महान तम इस्तानों की सूची में नमिलकित में से किन दो भारतिया इस्तानों को सामिल क अबिश्व गाए अब का मयूर भंज हो गया और लद्दक हो गया मयूर गंज लिखा है मयूर भंज है इसका नाम मयूर भंज औरिसा में है यह मयूर भंज और लदा का अप्शन नमबर 20 का सयुत्तर हो जाएगा अगला देखिए बिटिस कंसल्टेंसी एजेंसी स्काइ टैक्स ने विश्टो के सर्बस्रेश्ट एयरपोर्ट की सूची में पर्थमिस्तान किसे दिया है तो ये दिया है हमद अंतरास्य हवाई अड़ेखो अप्शन नमबर 20 से उतर हो जाएगा ब्र्ड हैपिनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को कौनसा इस्तान प्राफ्त है तो भारत का इस्तान है 126-126 वँ अस्तान भारत को जो है हैपिनेस रिपोर्ट में दिया गया है तो ये बताया 952 होने की ये रिपोर्ट भी हमने करेंट अफेर्स के वीडियो में डिसकस की थी पिछले या पिछले के पिछले मन्त में अगला दिखिए सविक्तरास्ट ने 200 जल दिवस 2023 को चिन्नित करने के लिए इस अभियान की शुरुआत की है अगला दिखिए भारत के लेखा महानी अंतरक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है तो ऐसे इस दूबे बने हैं भारत के लेखा महानी अंतरक अगला दिखिए निमलिकित में से किस मन्तराले को पोर्टर पुरसकार से सम्मानित किया गया है तो ये सम्मानित किया गया आपका स्वास्तेवं परिवार कर लिया नमंतराले को आप है रास्टिया फोटोग्राफिक पुरस्कार वित्रण में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया तो यह किया गया सुस्री है, सुस्री सिप्रादास को, option number E से उत्तर हो जाएगा स्वाधीन परजा नामक सापता एक पत्र का परकासन किसके द्वारा किया जाता था यह स्वाधीन परजा जो है, यह उत्राखंड का है, विक्टर मोहंजोसी से उत्तर हो जाएगा, option number E अगरा देखिए उत्राखंड जल विद्यूत निगम ने में लिखित में से कहां इस्तापित है तो उत्राखंड जल विद्यूत निगम आपका दहरादून में इस्तापित है अगरा देखिए केदारनाथ बन्नेजीव बिहार को किस वर्स इस्तापित किया गया था किदारनाथ बन्नेजीव विहार रिस्तापित किया गया आपका 1972 में option number 20 का सही उत्तर हो जाएगा अगरा देखिए देव परियाग को किस अन्य नाम से जाना जाता है तो देव परियाग के लिए इंदर परियाग भी कहा जाता है उत्राखंड के केस हिल स्टेशन को पहाड़ों की रानी हो गई आपकी मसूरी option number 20 सही उत्तर हो जाएगा अगरा देखिए सरो निर्त्य में नर्ता के किन कथाओं को करताब दिखला कर प्रस्तुत करता है तो युद्ध कथाओं को करताब दिखला कर प्रस्तुत करता है सरो निर्त्य में option number 1 अगरा देखिए चौफुला क्या है तो चौफुला एक निर्त्य है यह आसान सा प्रस्ट है सेंट जॉर्ज कॉलेज की इस्तापना किस वर्स की गई थी मैक्स मुलर ने अपने किस पुस्तक में गड़वाली भासा को प्राकृतिक भासा का रूप इसमें माना है तो यह हमने कुल 150 MSQ discuss किये आपने लेवल देखी लिया होगा बिलकुल PCS वाला लेवल है और अपने वाला लेवल को पना है